तो वो रिलैक्सेशन का आपको भेजा हुआ है कि यूजीसी रेगुलेशन 2018 के मुताबिक पाँच परसेंट की रिलैक्सेशन दी गई है, ठीक? लेकिन वहाँ 55 लिखा है तो ये थोड़ी सी दुविधा है। अगर आपका फॉर्म सॉफ्ट कॉपी वो उठा रहा है ना तो आप फिल कर दीजिए, बाकी बाद में देखेंगे, ठीक है? सर एग्ज़ाम द सेंटर क्या रहेगा? मोस्ट प्रोबेबली तीनों यूनिवर्सिटी में से एक या तीनों भी हो सकती है। गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी भी हो सकती है, पटियाला यूनिवर्सिटी भी हो सकती है और पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ भी हो सकती है। ये तीनों भी हो सकती है। But I fill the form in general category Rajasthan OBC, so I will be there any problem? नहीं सर, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। जन I fill the form in general category but I am Rajasthan OBC category. देखिए, स्टेट की ओबीसी की डेफिनेशन मेरे ख्याल में पता नहीं है कि नहीं, कोई बात नहीं। आपने अब जनरल में तो कोई प्रॉब्लम थोड़ी आएगी, जनरल में कोई प्रॉब्लम नहीं है, जनरल वालों को कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपने ओबीसी में फिल किया है प्रॉब्लम फिर भी नहीं आएगी, वो आपको जनरल में ले आएंगे। अगर उनका 2006 का एक्ट जो है रिजर्वेशन का, पंजाब गवर्नमेंट का फॉर अपॉइंटमेंट्स वाला एक्ट है, तो आपके नहीं प्रॉब्लम वाली कोई बात नहीं है। I fill form in general category but I am Rajasthan OBC category, so I will be any नहीं, ये बात रिपीट है। Is there government aided DPIcolleges? ये मैं डिफरेंट बताता हूँ, यहाँ तक uh, ये क्वेश्चन है। Thank you. कुछ वीडियो निकाल रहा हूँ यूजीसी नेट वालों के लिए कि वो जो गेस वर्क बहुत लगाते हैं, गेस वर्क, तो गेस वर्क जो कई रिसर्च की जो स्ट्रेटजीज़ हैं, जो फॉरेन की रिसर्च हैं, उनके रूल यूट्यूब पर बड़े बताए गए हैं। तो मैंने वो थोड़ा स्टैटिस्टिकली एनालिसिस किया है यूजीसी पेपर वन का, तो वो सही साबित नहीं हो रहे। काइंडली वो वीडियो अगर आपकी इच्छा हो तो आप भी देख सकते हो।